नमस्ते रिस गीतु मीरपुरी रॉम डिवाइन तर्च शीलिंग अकाड़मी में क्रिस्टल नीलिंग के लासे चंदक्त होते हैं आप यह लासे ओनलाइन भी सीख सकते हैं हंड्रिट वराइटी ऑफ क्रिस्टल्स आपको बताया जाते हैं क्रिस्टल्स को कैसे यूज करना हैं चकराड़ क्लिएरिंग चकराड़र एलोज़ाइजर और अउरख बनाना अपको सिखाया जाता है यह basically video बन रहा है kunzite crystal के ऊपर एक gemologist जिनका नाम था George Kunz उनके ऊपर उसका नाम पढ़ा है kunzite यह crystal को woman stone भी कहा जाता है because यह emotions के ऊपर खाम करता है अगर आपकी life में first मैं आपको बता देती हूं कि female इसको कैसे use करना है females इसे use करेंगे तो क्या effect होंगे यह आपको और emotional बनाता है और आपकी जो भी emotional toxins है body में उसको पूरा clean कर देता है for example child hood का कोई trauma आपको याद है और इसकी वज़े से आपके life आगी नहीं बढ़ रही है तो kunzite आपको उसे बुलाने में मदद करता है अगर आपका कोई relationship breakup है उसे बुलाने में मदद करता है आप एक fresh start करते हो आपको emotionally positive बनाता है एक fresh start आपकी life में करता है आपको confident बनाता है और mothers जो बचों को देखने में उनको तोड़ा tough लगता है तो उनके लिए भी ये kunzite stone best है kunzite stone अपने पास रखने से mothers के जो actions है वो ये kunzite stone control करता है जिससे आपका nurturing, caretaking बच्चे का proper होता है और आपको वो tough नहीं लगता है आपको easy assignment लगता है आपके जगरे होते हैं office में colleagues के साथ जगरे होते हैं या employer हैं तो employees के साथ आपके जगरे होते हैं या फिर relationship में घर पे कुसी के साथ आपके fights बगरे होते हैं तो ऐसे cases में भी kunzite आपको guide करता है कैसे actions लेने हैं जिससे आप खुद hurt नहीं हो या आपको hurt से बचाता है इसके अंदर rose quartz के सारे qualities हैं बट kunzite एक high energy stone है आप देख सकते हैं इसका color rose quartz के जैसा pink होता है यह higher version है rose quartz का और emotions को control करता है मातायन जो है बच्चों को अच्छी तरह से संभाल पाती हैं यह crystal को use करने से अगर आपके अंदर कुछ addiction आगया है तो भी यह crystal आपको help करता है आपको अगर कुछ health issues है और reports और नॉर्मल आरें है मीनिंग कहां तो आपकी emotions imbalance है तो kunzite use करने से आपकी emotions balance हो जाते हैं यह crystal आपको बहुत ही अच्छा healer बनाता है आप अपने patient के साथ अच्छे से connect हो कि उसका problem समझ कि आप जब healing देते हैं तो बहुत ही positive results आते हैं आप अगर अध्यात्मी growth करना चाहते हैं higher energies के साथ आप connect होना चाहते हैं तो यह आपका emotional level बढ़ा कर आपको higher energies के साथ connect करवाता है और आपकी intuition level को बढ़ाता है और past में कुछ ऐसे experiences जिसे for example आपकी कुछ projects का result negative आया है या आपकी कुछ interviews negative दे हैं that thing is affecting your current interview or your current project तो आप concise use करके past को disconnect कर सकते हैं आपके life में से so basically यह emotionally emotions को emotionally हमारे body को detox करता है जिससे आप आपकी life को अच्छे से जी पाते हैं और आप logically नहीं जीते हैं आप emotionally अपने life को अच्छी तरह से जी पाते हैं और यह basically heart chakra से connected stone है इसके results बहुती fast आते हैं और जो बहुत weak patients है उन्हें यह stone नहीं use करना चाहिए they should go with rose quartz first और फिर कुछ दिनों के बादा quinsite use कर सकते हैं यह basically heart की blockages को अगर chest एक है उसको भी ठीक करता है Thank you